नमस्कार, स्वागत आप सभी का Navbharat Times पर। वही हुआ जिसका डर था, जिसकी आशंका थी, खतरनाक कोरोना वायरस covid-19 अब देश की राजधानी दिल्ली में भी पहुंच गया है। दिल्ली में कोरोना वायरस का पहला मामला सामने आ चुका है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह जानकारी दी है। इसके अलावा तेलंगाना के एक शख्स को भी कोरोना वायरस से पीड़ित पाया गया है। आपको बता दें कि दिल्ली में जिस मरीज को कोरोना से पीड़ित पाया गया है वो इटली से आया था, जबकि दूसरा शख्स दुबई से आया है। इसके पहले केरल में कोरोना वायरस के तीन मरीज सामने आ चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से बताया गया है कि नए मामले सामने आने के बाद मरीजों पर बारीकी से नजर रखी जा रही है।
जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री है, एक की इटली से और एक की दुबई से। ये दो और केसेस हमारे पास पॉजिटिव अभी इंडिया के अंदर आए हैं। यानी अभी तक हमारे पास टोटल पॉजिटिव केसेस जो भारत में अभी तक टेस्टिंग में पॉजिटिव आए हैं उनकी संख्या पाँच हो गई है। आपकी जानकारी के लिए अभी तक पूरे वर्ल्ड में छियासठ देशों के अंदर कोरोना वायरस के केसेस पॉजिटिव पाए गए हैं।
फिलहाल इन दोनों मरीजों की हालत स्थिर है। इसके पहले चीन से लाए गए भारतीय नागरिकों को मानेसर के सेंटर में रखा गया है, जहां उनकी निगरानी की जा रही है। इन लोगों से किसी को भी मिलने की इजाजत नहीं है। वहीं विदेश से आने वाले यात्रियों की एयरपोर्ट पर थर्मल स्क्रीनिंग चल रही है। हाल ही में जापान से डायमंड प्रिंसेस क्रूज से भारत के 119 नागरिकों को रेस्क्यू किया गया था। इन सभी लोगों को भारत लाए जाने के बाद सीधे मानेसर सेंटर शिफ्ट कर दिया गया, जहां इन्हें डॉक्टरों की निगरानी में रखा गया है। आपको हम बताते चलें कि तमाम उपायों के चलते भारत में अभी तक कोरोना की वजह से किसी भी व्यक्ति की, किसी मरीज की जान नहीं गई है। इसके पहले केरल में कोरोना के तीन मामले सामने आए थे। ये तीनों मरीज चीन के वुहान शहर से भारत आए थे। हालांकि इन तीनों की हालत फिलहाल स्थिर बताई जा रही है। इन सभी को डॉक्टरों की टीम की निगरानी में रखा गया है। चीन से फैलना शुरू हुए कोरोना वायरस दुनिया भर में अब तक लगभग उन्नासी हजार लोगों को अपनी चपेट में ले चुका है, जबकि तीन हजार से ज्यादा लोगों की इससे मौत हो चुकी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस वायरस को covid-19 का नाम दिया है। दुनिया भर से सामने आ रहे कोरोना वायरस के मामलों और इससे हुई मौतों की संख्या भी आपको हम बता देते हैं। सबसे पहले चीन की बात करते हैं, जहां से वायरस फैलना शुरू हुआ। यहां अब तक अस्सी हजार छब्बीस मामले सामने आ चुके हैं। इनमें दो हजार नौ सौ बारह लोगों की मौत हो गई है। हांगकांग में चौरानवे मामले सामने आए हैं, इनमें दो मरीजों की मौत हुई है। मकाऊ में दस मामले सामने आए हैं, अभी तक किसी की मौत नहीं हुई है। साउथ कोरिया में चार हजार दो सौ बारह मामले सामने आ चुके हैं, बाईस लोगों की जान गई। इटली में एक हजार छह सौ चौरानवे मामले सामने आ चुके हैं, चौंतीस लोगों की मौत हो गई है। ईरान की बात करें तो यहां अब तक 978 मामले सामने आए हैं, जिनमें चौवन लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। जापान में 961 लोग इसके शिकार हो चुके हैं, 12 लोगों की मौत हो गई है। और फ्रांस की बात करें तो 130 मामले कोरोना वायरस के यहां सामने आए हैं, जिनमें से एक व्यक्ति को अपनी जान गंवानी पड़ी है। कोरोना वायरस से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए आप लगातार बने रहें Navbharat टाइम्स के साथ। नमस्कार।